हाँ जी चलिए स्टार्ट करते हैं। कुछ होमवर्क चेक करने में थोड़ा सा डिले हो गया था ऑफलाइन वाले स्टूडेंट का, तो ऑनलाइन वालों का भी भाई अपना भी आप भेजिएगा, जो भी क्वेश्चन किया है वो सारे क्वेश्चन इमेज क्लिक करके भेजना है, भेजना है कि आप कर किस स्टाइल में रहे हो। जरूरी नहीं आपको पेपर में आता है तो आप जो कर दोगे सब ठीक होगा, भैया प्रेजेंटेशन भी मैटर करता है, क्या चीजें कैसे लिखना है। तो आप सभी बच्चे नेम के साथ लिख के भेजना है। मैं नंबर लिख देता हूं यहाँ पे nine one three six three six four one zero four, और वैसे मैंने कंटेंट में भी डाला हुआ है ये सारी चीजें, ठीक है। चलिए सर, चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस था जो कि हम कर लेते हैं, एक फटाफट से ब्रांच अकाउंट बना लेते हैं। और हमारे पास ना इतना टाइम नहीं है कि हम छोटी-छोटी चीजों में टाइम खराब कर दें। ब्रांच अकाउंट, स्टॉक अकाउंट, एक बार सवाल भी पढ़ लेते हैं पहले, ठीक है। क्वेश्चन में क्या कहता है, from the detail given of the related Patna branch, Patna का ब्रांच है फॉर द ईयर एंडेड और साल के एंड का। सर थोड़ा और चैप्टर एक मिनट क्वेश्चन करा, हाँ क्वेश्चन तो करेंगे अभी, बड़े सारे ढेर सारे क्वेश्चन करने हैं इसमें, ऐसा नहीं है कि अभी खत्म हो जाएगा। तो कहता है from the detail given below, आपको ब्रांच गिवन है और इकतीस March prepare branch account and branch debtor account, books of account head office, clear goods are invoice. अब देखिए इस सवाल के अंदर ना क्या कहता है, क्या क्या बनाना है आपको दे रखा है कि इकतीस मार्च का डिटेल है, प्रिपेयर करना है आपको ब्रांच अकाउंट। जब बोले ना ब्रांच अकाउंट तो ये वाला बनता है हमारा डेटर सिस्टम, ये बन जाता है हमारा डेटर सिस्टम।
ये बन जाता है हमारा डेटर सिस्टम, ठीक है ना। जब ब्रांच अकाउंट बोले तो डेटर सिस्टम है, जब ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट बोले तो बन जाता है स्टॉक डेटर सिस्टम। तो पहचानना भी आना चाहिए आपको। तो ये बन गया हमारा डेटर सिस्टम। और आगे कहता भी है ये डेटर अकाउंट बनाइए, हेड ऑफिस के बुक्स में वर्किंग नोट क्लियरली शो करना है। इनवॉइस कहता है कि 20% ऑन सेल्स, सेल्स के ऊपर सर 20% है, सेल्स के ऊपर 20% है, ठीक है ना। चलिए, कहता है स्टॉक 1 अप्रैल का, तो यानी सर ये ब्रांच स्टॉक अकाउंट नहीं बनाएंगे हम, क्या बनाएंगे हम बताइए। यहां पे बनेगा हमारा ब्रांच अकाउंट। और ब्रांच अकाउंट की खास बात क्या थी, ब्रांच अकाउंट की खास बात क्या थी आपकी कि सर ब्रांच अकाउंट के अंदर सारे ओपनिंग बैलेंसेस आ जाते हैं। टू बैलेंस, टू बैलेंस बीडी, एक बच्चे का डाउट था और बाकी समझ लेंगे। बाय बैलेंस सीडी, ये स्टॉक सारे बैलेंस, तो स्टॉक का बैलेंस आपका 5000, स्टॉक दे रखा है आपको 5000। और एक सवाल ना आपके मन में भी आएगा कि स्टॉक कितने का है सर, 5000। एक आपके माइंड में सवाल आएगा कि जो स्टॉक दे रखा है ना आपको 5000 रुपए, ये 5000 रुपए जो स्टॉक है ये इनवॉइस प्राइस पे या कॉस्ट प्राइस पे। तो जब कुछ भी ना बोला हो तो क्वेश्चन में कह देता है कि goods are invoiced given profit 20%, यानी जितने भी यहाँ पे गुड्स मिलेंगे ना उस सब में ऑलरेडी प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। समझ रहे हो बात? अगर कहीं पे इसके ब्रैकेट में मान लो इसके ब्रैकेट में लिख देता कॉस्ट, इसके ब्रैकेट में कॉस्ट, तो हमें क्या करना होता, हमें क्या करना होता, हम क्या करते, हम यहाँ पे ये 5000 नहीं लिख सकते थे, पहले इसमें हम प्रॉफिट को ऐड करते और फिर इस स्टॉक को दिखाते। समझ में आ रही है मेरी बात आपको कि अगर आपको कुछ सवाल आपको इनवॉइस प्राइस पे हो और कुछ एक पॉइंट कॉस्ट पे हो, तो आपने क्या करना है, सभी को इनवॉइस में कन्वर्ट करना है जो पहले से किस पे है, कॉस्ट पे है। क्लियर? चलिए अब देखते हैं आगे। स्टॉक दे रखा था सर, डेटर दे रखा है, डेटर लिख लिया। और सवाल में मजे की बात देखो, डेटर अकाउंट भी बोला है बनाने को। अगर डेटर अकाउंट बोला हुआ है बनाने को तो वेरी सिंपल, हम डेटर अकाउंट बना लेते हैं, एक अलग से पेज पे डेटर अकाउंट बना लेते हैं। दो ही अकाउंट तो बोले हैं। एक अलाउंसेस वाला भी बच्चों ने बोला सर अलाउंसेस वाला भी बता देना, बिल्कुल बता देंगे अलाउंसेस वाला भी।
अलाउंसेस, ये बना लिया हमने डेटर अकाउंट, डेटर अकाउंट। चलिए सर अलाउंसेस वाले की बात कर रहे थे, ठीक है। डेटर का हमारा बैलेंस 2000 था, यहां तो लिख ही लिया, यहां भी लिख लेते हैं to balance BD, to balance BD, to balance BD कितने का? 2000। कितने थे? 2000। चलिए सर आगे आ जाते हैं। अब आगे क्या कहते हैं? आगे कहता है हमारा फर्नीचर का बैलेंस है, पेटी कैश का है, तो फर्नीचर, फर्नीचर कितना है? 1000। पेटी एक्सपेंस कितना है? पेटी एक्सपेंस 200 रुपया। पेटी एक्सपेंस के बाद इंश्योरेंस प्रीपेड, तो ये भी तो एसेट्स है, ये भी तो एसेट्स है ना प्रीपेड, तो प्रीपेड इंश्योरेंस कितने रुपए? 50 रुपए, ठीक है। इसके बाद सैलरी ड्यू, अब ध्यान रखिए जो सैलरी ड्यू है ये आउटस्टैंडिंग है, तो एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस इधर और लाइबिलिटी का इधर, तो by opening, opening salary outstanding point ध्यान रखने वाली बात है, मैं अगेन कह रहा हूं कि एसेट्स का इधर बीडी तो लाइबिलिटी का इधर आ जाएगा। कितना है हमारा? 1000 रुपया, ठीक है। गुड्स सेंट टू ब्रांच 40,000, तो मैं इसे अलग कलर से लिख देता हूं, goods sent to branch, to goods sent, goods sent to branch कितने? 40,000 रुपए। गुड्स सेंट टू ब्रांच 40,000 जी। और क्या है? और हमारा है गुड्स सेंट टू ब्रांच के बाद कैश सेल्स। सर यहां पे कैश सेल्स बाय में आएगा, कैश सेल्स बाय में आएगा। बाय में क्या आता है हमारा? रेमिटेंस आता है इस वाले पॉइंट में, तो रेमिटेंस, और यहां आएगा कैश सेल्स। मैं शॉर्ट में लिख सकता हूं कई बार, तो आप बस वर्ड को ध्यान दीजिए। सर कैश सेल्स कितने का है? 1000 रुपए का। कैश सेल्स ओके पचपन हजार, पचपन हजार, पचपन हजार, ठीक है। कैश सेल्स के बाद टोटल सेल्स, टोटल सेल्स 70, दिमाग लगाइए, अगर हमारा टोटल सेल्स 70,000 है जिसमें 55,000 रुपए कैश में है, तो जो बचेगा, जो बचा हमारा कितना? 15,000। ये कौन सा सेल्स होगा? ये होगा हमारा सर क्रेडिट सेल्स। ये कौन सा सेल्स होगा? इस पूरे अकाउंट में क्रेडिट सेल्स का काम नहीं है, लेकिन हाँ डेटर में काम आएगा। क्या नाम आएगा आपका? क्रेडिट सेल्स। और क्रेडिट सेल्स कितना है हमारा? 15,000। समझ में आया आपको ये बात? ये बात क्लियर है आपको? यहां तक पॉइंट क्लियर है सर? जिस टॉपिक में क्लियर हो जाए सर, जिससे कुछ बच्चे हैंड रेज भी कर रहे थे, देखिए यहां तक क्लियर है आपको सारी बातें?
चलिए इसके बाद आ जाते हैं हम, इसके बाद आ जाते हैं आगे हम, आगे नेक्स्ट पॉइंट पे, नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं। Cash receive from debtor, debtor से सोलह हजार मिला है तो यहाँ पे आ जाएगा कैश रिसीव फ्रॉम डेटर कितने, सोलह हजार रुपए, और इसकी डबल एंट्री भी हो जाएगी, कैश और डेटर से कितने का, सोलह हजार रुपए। चलिए इसके बाद goods return by the branch, branch ने किया है तो बाय रिटर्न क्या आएगा sir, by return, by return, return कितने का रिटर्न है सर, पांच सौ रुपए। गुड्स रिटर्न कितने का, पांच सौ रुपए बाय। इसके बाद कहता है गुड्स रिटर्न बाय ब्रांच के बाद goods return by debtor, debtor ने रिटर्न किया तो यहाँ डेटर का रिटर्न का कोई काम नहीं है, डेटर का रिटर्न डेटर में जाएगा। बाय रिटर्न कितने रुपए था, दो सौ रुपए। कितने रुपए था हमारा, दो सौ रुपए, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं सर, कुछ खर्चे हैं, अब इन खर्चों को किसने दिया है ये चेक करना होगा, क्या हेड ऑफिस ने इस खर्चे को दिया है या किसने दिया है। तो सवाल में कहता है इन खर्चों को goods return by branch, goods return by debtor, इसके बाद कैश सेंड टू ब्रांच, इसका मतलब सेंड टू ब्रांच का मतलब सर इस लाइन से क्लियर हो जाता है कि हेड ऑफिस ने पैसे दिए हैं, ठीक है। तो कौन खर्चा कर रहा है, एचओ, तो यहाँ पे लिखेंगे हम एचओ कर रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे क्या क्या है सर, रेंट, रेंट कितने का है, रेंट कितने का है, तीन हजार छह सौ। रेंट के बाद सैलरी, सैलरी कितने का है, दस हजार दो सौ, दस हजार दो सौ, दस हजार दो सौ। सैलरी के बाद क्या है, पेटी कैश, पेटी कैश कितने हैं, छह सौ रुपए। पेटी कैश हालांकि अलग लिखना चाहिए हमें, ये अलग ही कहानी होती है इसकी, हम अलग से इधर लिखेंगे पेटी कैश, पेटी कैश। तो देखो दो तरीके के जगह पे पेटी कैश यूज होता है। अगर आपका हो डेटर सिस्टम तो पेटी कैश ऐसे करना है जैसे हम कर रहे हैं। स्टॉक डेटर सिस्टम में तो पेटी कैश का अकाउंट बना के वहां से क्या निकाल लेते हैं अपन, कंज्यूम, और फिर पुट करते हैं हम उसके अंदर। चलिए सर यहां तक आगे कहता है insurance up to date 2021, insurance up to date 2021, इसको समझते हैं। जून 21 की बात कर रहा है, insurance up to date June 21। अब हमारा 31 मार्च 21 को ही अकाउंट खत्म हो गया, यानी सर हमारा ये पूरा साल यहां तक था, एक चार दो हजार बीस, और सवाल में कहता है आपका काम खत्म हो जाता है इकतीस तीन दो हजार इक्कीस, यहीं तक खत्म हो जाता है। लेकिन आपने इंश्योरेंस क्या करा, यहां से यहां तक का पेमेंट नहीं किया, इसके आगे भी चले गए आप। कब तक चले गए, तीस छह दो हजार इक्कीस। यानी सर इतना टाइम पीरियड जो है, ये टाइम पीरियड आपने एक्स्ट्रा पेड कर रखा है। ये टाइम पीरियड आपने कितना पेड कर रखा है, एक्स्ट्रा। तो इसमें मजे की बात है, यही इसके अंदर ट्रिक है पूरे सवाल में, एक्स्ट्रा पेड कर रखा है सर। कितना एक्स्ट्रा पेड कर रखा है आप देखो, चार सौ रुपए। अब हमारा पुराना भी चल रहा था तो पुराने को छोड़ो, हम चार सौ रुपए देखेंगे। हमने यहां चार सौ रुपए पेड किया। अब चार सौ रुपए पेड जो पेड किया है, यहां तक पेड किया है, यानी सर यहां से लेके यहां तक का पेमेंट है। कितने महीने हो गए, कितने महीने हो गए, बारह महीने और तीन महीने, कितने, पंद्रह महीने। तो चार सौ को हम डिवाइड कर देंगे पंद्रह से, और हमारा तीन महीने का एक्स्ट्रा है, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आता है, चेक करिए क्या आता है। चार सौ डिवाइडेड बाय पंद्रह इंटू में तीन, सर ये अस्सी रुपए आ गया, एटी रुपीज। ये पंद्रह महीने का है, ये एक बार देख लेते हैं क्योंकि यहाँ पे एनुअल वर्ड एक चीज नोट देंगे, चलो कोई दिक्कत नहीं, नोट दे देंगे। अस्सी रुपए आ गया, यानी सर अस्सी रुपए हमारा प्रीपेड है। तो यहां का इंश्योरेंस कितना बनेगा, यहां का इंश्योरेंस कितना बनेगा, इंश्योरेंस था हमारा चार सौ रुपए, इंश्योरेंस था हमारा, पेटी कैश क्या था बताना अमाउंट एक बार, पेटी कैश क्या, हाँ छह सौ लिख दिया, छह सौ। इंश्योरेंस बनेगा कितना, इंश्योरेंस था चार सौ, उसमें से प्रीपेड कितना है अस्सी, तो यहां पे जो आएगा वो आएगा तीन सौ बीस, ठीक है ना। और बैलेंस सीडी जब लिखेंगे तो prepaid insurance, prepaid insurance, sir prepaid insurance कितना होगा, प्रीपेड इंश्योरेंस हो जाएगा हमारा अस्सी रुपए, अस्सी रुपए। समझ में आई बात आपको, क्योंकि प्रीपेड अभी लास्ट ईयर का है, इस साल का है, इस साल का क्लोजिंग एसेट्स हो जाएगा वो, तो सारे के सारे क्लोजिंग एसेट्स यहाँ एक एक करके लिखेंगे, जिसमें से प्रीपेड इंश्योरेंस भी आ गया। सर ये वाला प्रीपेड इंश्योरेंस का कुछ नहीं करेंगे क्या, ऑटोमेटिक आ गया, ये ओपनिंग बैलेंस का था, ये आ गया हमारा ऑटोमेटिकली, ठीक है। चलिए कहते हैं petty expense incurred by branch, ये पेटी खर्चे जो है इनकर्ड किए किसने, ब्रांच ने इनकर्ड किए। इसका मतलब सर हमारे पास स्टार्टिंग में पेटी एक्सपेंस था कितने रुपए का, दो सौ रुपए का, और हेड ऑफिस ने हमें भेजा छह सौ रुपए, तो हमारे पॉकेट में कितने रुपए थे, आठ सौ थे, और हमने खर्च कर डाले, कितने खर्च कर डाले, पांच सौ रुपए, तो बचा कितना हमारे पास, तीन सौ रुपए बैलेंस बच गया। तो यहां पे लिखेंगे हम पेटी एक्सपेंस, पेटी एक्सपेंस कितना लिखने वाले हैं, तीन सौ रुपए। पहले बताइए समझ में आया नहीं आया ये? क्लियर है?
सर एक बार इंश्योरेंस
इंश्योरेंस वाला भी बताते हैं। इंश्योरेंस वाले में क्या कहता है, मैं यहाँ पे अजम्पशन ले रहा हूं, हालांकि यहाँ पे दो सवाल के आंसर हो सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है उसने कहा कि हमारा इंश्योरेंस इस तारीख तक है, तो सर इसका मतलब साल जब हमारा यहाँ खत्म है तो इसके आगे जितना भी पेमेंट करोगे वो रहेगा प्रीपेड। मैं दोबारा बता रहा हूं इंश्योरेंस वाला। तो भैया अब ऐसा सवाल है कि या तो आपने इस डेट पे इंश्योरेंस कराया होगा तब तो यहां से यहां तक पंद्रह महीने का है, या कहीं आपने बीच में कराया होगा तो बारह महीने का। तो इसका एक आंसर ये भी हो सकता है डिवाइडेड बाय बारह इंटू में तीन, सौ रुपए का प्रीपेड हो सकता है। ये आंसर भी बन सकता है, लेकिन यहाँ पे क्लियरिटी नहीं है सवाल में कहीं भी। सवाल में बस बोलता है कि जो इंश्योरेंस है वो इंश्योरेंस पेड हमने किया है अप टू जून, ये तो नहीं बोला कि इस तारीख से लेके इस तारीख तक। तो हमारी मर्जी है हम पंद्रह महीने का मान ले, हमारी मर्जी है हम बारह महीने का मान ले, दोनों ही कंडीशन में नोट देंगे कि इस इंश्योरेंस का इतना टेन्योर है, तो हमारा सवाल एकदम ठीक हो जाएगा। ठीक है, क्लोजिंग स्टॉक क्या आता है, तो सर स्टॉक कितने का है? सर स्टॉक है हमारा तीन हजार रुपए। लिखते जाते हैं फटाफट। डेप्रीशिएशन फर्नीचर, अब देखते हैं स्टॉक हो गया, डेटर हो गया, डेटर नहीं हुआ, डेटर तो निकलेगा अभी, डेटर पीछे से निकालते हैं, डेटर आ जाइए, डेटर निकालते हैं, by balance, by balance CD. Sir debtor निकलेगा क्या? बिल्कुल निकलेगा, सत्रह हजार, और इधर भी कितना आएगा सत्रह हजार, सोलह हजार दो सौ माइनस करेंगे सत्रह हजार में से तो कितना आ जाएगा आठ सौ रुपए। तो निकल गया लो जी डेटर, डेटर कितना आ गया आठ सौ। समझ में आया डेटर कैसे आया आठ सौ हमारा? ठीक है, इसके बाद डेटर भी हो गया। फर्नीचर कहता है फर्नीचर पे बीस परसेंट डेप्रीशिएशन, तो फर्नीचर अगर मैं यहां लिखूं हजार पे बीस परसेंट तो ये भी कितना बचेगा आठ सौ। कैसे सर? हजार में दो सौ रुपए माइनस कर देंगे। इसके बाद पेटी एक्सपेंस भी लिख चुके हैं, प्रीपेड भी हो चुका है हमारा, यानी हाँ क्या रह गया? अच्छा यहां तक सारा हो गया, क्लियर है यहां तक। अब लोडिंग निकालने का काम होगा। कहता है सेल्स पे ही बीस परसेंट है तो बस डायरेक्ट डायरेक्ट निकालना है लोडिंग। लोडिंग मैं हरे पेन से निकाल देता हूं, तो बाय लोडिंग ऐसे भी लिख सकते हैं हम, लोडिंग किस किस पे पे, ओपनिंग स्टॉक पे पांच हजार का बीस परसेंट हजार, और किस पे, गुड्स सेंट पे, गुड्स सेंट पे, गुड्स सेंट कितना है चालीस, चालीस का कितना होगा आठ हजार, लो जी टोटल आ गया नौ हजार। और तो किसी पे लोडिंग निकलेगा नहीं। इधर से देख लेते हैं लोडिंग, इधर से देख लेते हैं लोडिंग क्या होने वाला है। आउटस्टैंडिंग सैलरी तो यही रह गया, रेमिटेंस इस, सब, इस पे भी लोडिंग नहीं होगा, इस पे भी नहीं होगा, इस पे भी नहीं होगा। रिटर्न, रिटर्न पे होगा, टू लोडिंग, टू लोडिंग, किस पे सर? रिटर्न पे। कितने रुपए आएगा? सौ रुपए आएगा। रिटर्न के बाद इस पे तो होना ही नहीं है, होना ही नहीं, होना नहीं। स्टॉक पे क्या आएगा? लोडिंग, लोडिंग स्टॉक पे आएगा। स्टॉक पे कितना आ जाएगा हमारा? 600। यहां तक समझ में आ गया। इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर देते हैं ताकि हम कर पाए। चलिए सर यहां तक हो गया। यहां से निकालेंगे फटाफट से क्या, प्रॉफिट, डेटर अकाउंट क्लोज हो ही गया। तो कैलकुलेट कर लेते हैं क्या क्या बनता है, क्या क्या बनता है। पाँच हजार, दो हजार, एक हजार, दो सौ पचास, एट टू फाइव जीरो। यहाँ पे टोटल कर लेते हैं, छत्तीस सौ, दस, दो सौ, तेरह आठ सौ। सर यहाँ पे टोटल कर लेते हैं सेवेंटी वन। चलिए और तो कुछ नहीं रहा। सैलरी से रिलेटेड कोई बातें, छियासी छियासी टू सरप्लस माइनस कर देते हैं, eight to five zero minus चालीस हजार माइनस तेरह आठ सौ माइनस तीन सौ बीस माइनस छः सौ माइनस सौ माइनस छः सौ बाईस आठ सौ दस। बुक का आंसर बताइए, कुछ फर्क आएगा इसमें? अब यहाँ पे नोट डालेंगे कुछ, जिस नोट को डालने के बाद इस फर्क का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। बताइए आंसर। सात सौ, सात सौ पचास है ना, तो आठ सौ दस और हम इधर माइनस करेंगे और इधर प्लस करेंगे, माइनस बाईस सात सौ पचास, साठ रुपए का, साठ रुपए यानी बीस बीस चालीस, साठ रुपए का फर्क, साठ का तो नहीं आना चाहिए। आप प्रीपेड इंश्योरेंस देखिए क्या है, सौ दे रखा है, यानी यहाँ सौ आ जाएगा तो बीस इधर से बढ़ जाएगा और इधर कितना घट जाएगा हमारा, बीस और घट जाएगा। हाँ ठीक है, साठ का फर्क आ जाएगा हमारा। ठीक है, तो नोट क्या दे रहे हैं हम, We assume prepaid insurance will be taken from एक चार दो हजार बीस, यानी हमने माना कि इंश्योरेंस हमने कब लिया, 2020 में। आपके किताब का आंसर एग्जैक्ट सेम आ जाएगा जब आप यहाँ पे क्या कर देंगे 100, और यहाँ पे इसके जगह पे क्या कर देंगे आप 300। समझ में आई बात आपको? तो यहाँ से 100 करेंगे तो मैं टोटल भी कर देता हूँ किताब के आंसर से, लेकिन ऐसा नहीं है कि किताब में जो लिखा है वो अपने अजम्पशन है उनके। 20 प्लस हो जाएगा और यहाँ पे 40 माइनस हो जाएगा, माइनस चालीस हो जाएगा। कितना बताया था आपने आंसर?
बाईस हजार सात सौ पचास।
बाईस आठ सौ नहीं आठ सौ दस में ये लिख लेता हूँ ना, यहाँ पे माइनस हो जाएगा तो ये 20 प्लस होगा, प्रॉफिट बढ़ के आएगा 20 से माइनस चालीस, सात सौ दस,
सात सौ।
सात सौ पचास।
सात सौ पचास, नहीं फिर तो कोई गड़बड़ी है, किसी की लोडिंग रह गई निकालनी। सर गलत है, 340 इंश्योरेंस। बच्चे कह रहे हैं सर इंश्योरेंस 300, सर आपने क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग सैलरी कहाँ कंसीडर किया? ओके ठीक है, इसमें कुछ ना हमारे अजम्पशन है, इस अजम्पशन की वजह से बच्चे परेशान भी हो रहे हैं। मैं एक बार वो क्लियर कर दूं बुक के आंसर को, आपके पास है बुक, दिखाइए बुक के आंसर को क्लियर कर दूं क्या क्या अजम्पशन है जो मैंने अजम्पशन लिया है। सवाल नंबर 19, पहला हमारा प्रीपेड इंश्योरेंस जिसकी वजह से फर्क आएगा, करेक्ट?
इसके आंसर में प्रीपेड इंश्योरेंस की डेट गलत दे रखी है।
किसकी?
प्रीपेड इंश्योरेंस की डेट गलत दे रखी है, दो हजार उन्नीस में।
नहीं वो उसके अकॉर्डिंग कर लिया होगा ना, बस इंश्योरेंस का ही है। और हालांकि प्रीपेड इंश्योरेंस ओपनिंग ऐड हो चुका है, ठीक है।
चलिए, नहीं ये बिल्कुल उसने जो इंश्योरेंस है ना, बच्चे कह रहे हैं सर यहाँ पे इंश्योरेंस ना 400 ही आएगा, यानी ओपनिंग में कुछ था क्या 50, 50 के बाद अगर देखा जाए तो 50 और था 400 और प्रीपेड 100, 50 400, नहीं रहने दीजिए, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अभी फिलहाल के लिए आप इसको ये मानिए, बुक के अंदर क्या करा है, एक तो हमने एक नोट हमारा देखिए, हम क्या मान रहे हैं कि बुक में यहाँ इंश्योरेंस, बुक वालों ने माना है कि इंश्योरेंस हमारा 12 महीने का है, तो उनका प्रीपेड ये निकल गया 100 रुपए, एक तो ये दिख रहा होगा। दूसरा आप जब डेबिट साइड में देखेंगे तो डेबिट साइड में 400 रुपए का इंश्योरेंस दे रखा है, 400 रुपए का इंश्योरेंस, ओके 400 का पूरा इंश्योरेंस आएगा, ठीक कह रहे हैं। एक एरर मेरा भी है, ऐसा नहीं बुक वालों का, तो हमारा जो इंश्योरेंस आएगा ना यहाँ पे, वो यहाँ पे जो आएगा वो 400 ही आएगा, यहाँ जो आएगा वो 400 आएगा। अब प्रॉफिट दोबारा, सर ऐसा क्यों, प्रीपेड क्यों नहीं माइनस किया? अब ध्यान देना, इस चीज को मैं समझाता हूं, इस चीज को मैं समझाता हूं। ये मान लो अकाउंट है हमारा और ये हमारा प्रीपेड, प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट है, करेक्ट। यहाँ पे क्या आएगा, क्योंकि ये एसेट्स है तो टू बैलेंस बीडी आ जाएगा, है ना, और बीडी देखा जाए तो 50 था। अब जितना ज्यादा प्रीपेड होगा वो बढ़ेगा तो इधर आ जाएगा, जितना इंश्योरेंस हम देते जाएंगे इधर आएगा, और बाय साइड में क्या आएगा, बैलेंस, बैलेंस सीडी आ जाएगा। तो हमने टू इंश्योरेंस किया सर, टू इंश्योरेंस किया कितने का, 400 रुपए का, तो कितने टोटल हो गए, 450। अब 450 में क्लोजिंग आप बोल रहे हो कि सर आप बोल रहे हो 80 है, तो आपने यूज कितना किया होगा, यूज कितना किया होगा, 450 में से 80 माइनस करिए, कितने, 370 यूज किया है, ठीक है। अगर आप इसको मानते हैं कि आपने 100 किया है तो कितना आएगा, कितना आएगा, 350। यही दोनों चीजें आएंगी। अब देखिए आपने क्या करा, इन दोनों को लिख दिया और इधर सीडी लिख दिया, तो ऑटोमेटिकली अकाउंट के अंदर रिफ्लेक्शन यही आएगा ना। अगर आप इधर दोनों चीजें लिख दो और इधर भी लिख दो तो जो डिफरेंस निकल के आएगा वो यूज वाला आ जाएगा। तो इस अकाउंट को आप ध्यान से देखो, मैंने बीडी भी लिख दिया और सीडी भी लिख दिया, तो यहां पे हमें पूरे 400 रुपए लिखेंगे तो ऑटोमेटिकली डिफरेंस तो आ ही गया, समझ रहे हो। जैसे कि हम डेटर में बोला करते थे, जैसे पेटी कैश, पेटी कैश में देखो ओपनिंग इधर आ गया, क्लोजिंग इधर आ गया और हेड ऑफिस में, तो बीच का डिफरेंस कंज्यूम ऑटोमेटिकली इस अकाउंट के अंदर रिफ्लेक्ट हो गया। समझ रहे हो बात को कि कंज्यूम जो था रिफ्लेक्ट हो गया। तो ये थोड़ा सा बस करेक्शन लगा देता हूं मैं, 22,810 और जो मैंने 320 किया था पहले, पहले कितना किया था 320, तो 80 और माइनस कर देते हैं, 730 होगा, और 30 रुपए का फर्क वही वाला आ रहा है हमारा 22,730 जो हमारे नोट की वजह से। क्लियर, क्लियर है जो हमारे नोट के। समीर आपको क्लियर हो गया?
क्लोजिंग लाइबिलिटी क्यों लेंगे? क्योंकि हमारा ओपनिंग तो ले लिया, जरूरी थोड़ी ना है कि क्लोजिंग में भी लाइबिलिटी हो। बुक वालों ने ले लिया हो तो उसको हम कंसीडर नहीं करते। अगर जब तक नहीं बोलता क्लोजिंग लाइबिलिटी के बारे में, ये यूज हो गया ना, सैलरी के साथ सेट ऑफ हो गया होगा।